Welcome back viewers, उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे हमारे अकाउंट की सिक्योरिटी के हवाले से कि जो हमारा गूगल अकाउंट होता है, जिस पे आपने अपना कोई यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है या हमने अपने गूगल अकाउंट को किसी अपने मोबाइल के ऊपर लॉगिन किया हुआ है या कहीं दूसरी जगह पे आप यूज़ करते हैं उसको किसी गेम्स वगैरह में, तो कैसे हम अपने गूगल अकाउंट को जो हमारा या दूसरे जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनको कैसे हम अब हैक होने से बचा सकते हैं और या कैसे उसके ऊपर जो है वो एक्स्ट्रा सिक्योरिटी स्टेप्स एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये जो प्रोसेस कहलाता है, ये जो वेरिफिकेशन का एक्स्ट्रा प्रोसीजर है, इसको कहते हैं Two Step Verification. एक तो आपने पासवर्ड देना ही होता है जब भी आप लॉगिन करें कहीं पे, तो उसके अलावा ये जो Two Step Verification में होता है, ये आपको एक एक्स्ट्रा वेरिफिकेशन भी उसके साथ ऐड हो जाती है आपके अकाउंट के साथ, ताकि उसको जो रिस्क होता है आपके अकाउंट के हैक होने का या उसके चोरी होने का, वो कम से कम किया जा सके, वो मिनिमम से मिनिमम हो जाता है, बल्कि वो तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। तो ये Two Step Verification जो है ये आपको लाजमी एक्टिवेट करना चाहिए, इसके बारे में आपको बिल्कुल भी कोताही नहीं बरतनी चाहिए। हम इसको प्रैक्टिकली देखेंगे कि हम ये Two Step Verification एक्टिवेट कैसे कर सकते हैं और ये काम कैसे करती है।
तो viewers, Two Step Verification on करने के लिए आपने ये इसी गूगल के अकाउंट में आना है। गूगल की जो सेटिंग्स हैं, मैनेज your Google account, इसके अंदर आपने आना है। वो आप अपने यूट्यूब के चैनल के थ्रू भी जा सकते हैं, यहाँ से भी जा सकते हैं, या आपने अगर ईमेल के अंदर हैं तो आप वहाँ से भी जा सकते हैं। तो मैनेज your Google account पे क्लिक करेंगे हम, तो व्यूअर्स हमारे पास ये पेज ओपन हो जाएगा, जिसके ऊपर ये लेफ़्ट साइड पे जो है वो चौथे नंबर पे हमारे पास सिक्योरिटी का ऑप्शन है, हम इस पे क्लिक करेंगे तो सिक्योरिटी वाला पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा। इसमें जो पहली दो, दो चीज़ें हैं ये भी आप पढ़ सकते हैं। इस पे आपकी लॉग वगैरह होती है और वो आपको बताता है कि आपके अकाउंट की जो सिक्योरिटी है, उस प्रोटेक्शन है वो कैसी है। तो इसके बाद व्यूअर्स हमने यहाँ नीचे आ जाना है साइनिंग इन टू गूगल। तो ये साइनिंग इन टू गूगल में व्यूअर्स ये आप देख रहे होंगे पासवर्ड है, इसके बाद use your phone to sign in है कि आप साइन इन होने के लिए आप अपने फ़ोन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि आपके फ़ोन पे वो कोड भेजेंगे। तो यहाँ नीचे है Two Step Verification, तो ये ऑफ है, हम इसको ऑन करेंगे Two Step Verification को। तो आपने अपना जो मोबाइल नंबर है वो लाजमी रजिस्टर्ड करना है अपनी गूगल अकाउंट के अंदर। आप कोई भी अकाउंट बनाते हैं जो आपका मोबाइल नंबर आपने ऐड लाजमी करना है और उसको अपडेट भी लाजमी रखना है, ताकि आप जब भी कोई आपके अकाउंट की कोई रिकवरी का मसला हो, कोई पासवर्ड चेंज का मसला हो, तो आप आसानी से उसको रिकवर भी कर सकें और आसानी से जो पासवर्ड है वो चेंज भी कर सकें। और Two Step Verification के लिए जो है इसका भी ज़रूरी है मोबाइल नंबर का होना, ताकि आपका फ़ोन जो है आपका मोबाइल वो कनेक्ट हो। Two Step Verification के लिए ये जो सेकंड वेरिफिकेशन का आपके पास कोड आएगा या जो भी आपके पास ऑथेंटिकेशन आएगी वो इसी मोबाइल पे आएगी। तो Two Step Verification के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये पेज ओपन हो गया। उसमें कह रहा है कि add an extra layer of security, जैसे कि मैंने बताया कि एक आप पासवर्ड तो आप देते ही हैं, तो आप इसके अलावा एक एक्स्ट्रा लेयर ऐड हो जाती है कि भाई साहब ये भी ऐड करें, सेकंड वेरिफिकेशन भी आप करेंगे तो आपका जो लॉगिन है वो अकाउंट जो है वो लॉगिन होगा। तो ये कब अप्लाई होता है? मिसाल के तौर पे जब आप एक जगह पे आपने ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है और आप उसकी बजाय किसी दूसरी डिवाइस, मतलब किसी दूसरे पीसी, किसी दूसरे लैपटॉप या किसी दूसरे मोबाइल, आता कि किसी दूसरे ब्राउज़र पे भी लॉगिन करेंगे तो तब भी ये Two Step Verification काम करेगी। वो आपसे पूछेगा भाई साहब इस इस जगह से, इस लॉगिन, इस ब्राउज़र से या इस डिवाइस से आपने पहले कभी लॉगिन नहीं किया, लिहाजा आपको एक एक्स्ट्रा स्टेप जो है, एक एक्स्ट्रा लेयर जो है वेरिफिकेशन की, उसको भी अबूर करना पड़ेगा। तो हम गेट स्टार्टेड करते हैं। तो व्यूअर्स हमसे वो दोबारा पासवर्ड मांगेगा कि भाई साहब अपने ईमेल का पासवर्ड लगाएं यहाँ पे दोबारा। ये भी वेरिफिकेशन के लिए है कि ये वही बंदा चेंज कर रहा है, Two Step Verification एक्टिवेट कर रहा है जिसका ये अकाउंट है, तो पासवर्ड लगाएंगे हम। तो व्यूअर्स पासवर्ड देने के बाद वो कह रहा है भाई साहब अपना फ़ोन नंबर एंटर करें। अगर तो ऑलरेडी आपका फ़ोन नंबर आपने इसमें दिया हुआ है, रजिस्टर्ड किया हुआ है, तो वो उसको शो करवा देगा। अदरवाइज़ वो कहेगा कि फ़ोन नंबर एंटर करें। तो उसके बाद वो नीचे कह रहा है how do you want to get code, कि आपने कोड आपको वो अभी सेंड करेंगे जब आप Two Step Verification एक्टिवेट करेंगे, तो आपने वो कोड यहाँ डाल के उसको वेरीफाई भी करना है। तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, टेक्स्ट मैसेज या फ़ोन कॉल। फ़ोन कॉल आपको ऑटोमेटिक कॉल आती है कंप्यूटर्स में, वो आपको पासवर्ड या कोड बताते हैं। अदरवाइज़ आप टेक्स्ट मी पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो वो वो आपको बोलेगा जी भाई साहब वो कोड आपके मोबाइल पे भेज दिया गया है, तो बराए मेहरबानी इस कोड को यहाँ पे एंटर करें। तो व्यूअर्स कोड एंटर करने के बाद हम इसको नेक्स्ट कर देंगे। तो आपकी जो पिन है, जो कोड है, उसने वेरीफाई कर दिया है, वो वैलिडेट कर दिया है। उसमें लिखा भी आ गया है कि it worked, turn on to verification. So now that you have seen how it works, do you want to turn on two step verification? तो वो कहता है भाई साहब आपने देख लिया कि ये काम कैसे करता है, जैसे कि हमने आपको कोड भेजा है, तो आप आप इसको टर्न ऑन करना चाहते हैं Two Step Verification को, तो ऑब्वियसली हमारा मकसद ही है कि हम इसको ऑन करें, तो हम इसको ऑन करेंगे। तो उसके बाद उसने आपको जो है वो नेक्स्ट पेज पे ले आया और उसने कहा जी आपका एक तो मोबाइल नंबर भी वेरीफाइड हो गया है और आपकी जो है वो Two Step Verification ऑन हो गई है। उसकी उसने डेट भी हमें दे दी। तो अगर आपने इस, इसको टर्न ऑफ करना है तो आपको इसको टर्न ऑफ भी कर सकते हैं लेटर ऑन। तो व्यूअर्स आप इस Two Step Verification को लाजमी ऑन रखिए, ना कि गूगल अकाउंट के लिए बल्कि जितने भी आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं सब के लिए, सब में मैक्सिमम जो है उनमें ऑप्शन अवेलेबल होती है ये Two Step Verification की, जो मौजूदा दौर में बहुत ही ज़रूरी है आपके अकाउंट को हैक होने से बचाने के लिए या आपका जो डाटा है उसकी पायरेसी से रोकने के लिए। तो ये मिनिमम रिस्क कर देता है, कम कर देता है रिस्क को हैक होने के, बल्कि इसको तकरीबन उसके लिए नामुमकिन हो जाता है अगर आपने Two Step Verification एक्टिवेट की हुई है। तो व्यूअर्स आप जब कि आपकी Two Step Verification ऑन हो गई है तो जब भी आप लॉगिन करेंगे किसी दूसरे ब्राउज़र से, किसी दूसरी डिवाइस से, तो वो लाजमी आपको जो है वो एक तो पासवर्ड आप एंटर करेंगे, तो उसके अलावा वो आपको एक सेकंड वेरिफिकेशन के लिए भी कहेगा कि जनाब आपने जो फर्स्ट टाइम इस ब्राउज़र या इस डिवाइस से लॉगिन कर रहे हैं, आइए रिकॉग्नाइज नहीं है हमारे सिस्टम के अंदर कि आप इससे पहले कभी लॉगिन हुए थे, तो लिहाजा आप ये सेकंड वेरिफिकेशन भी हमें दें। तो उसमें वो आपको या तो टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं, वो आपको ऑप्शन देगा कि आप टेक्स्ट मैसेज या तो भेज लें खुद को, या आप वॉइस कॉल जैसे कि सिस्टमेटिक कॉल होगी। अदरवाइज़ आपने सेम यही अकाउंट अगर तो आपने एंड्रॉयड मोबाइल पे लगाया हुआ है तो मोबाइल के ऊपर ही आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिसमें वो पूछेगा कि भाई साहब ये फ़लाँ टाइम को आप जो है ये इस सिस्टम के ऊपर या इस डिवाइस के ऊपर आप अपना अकाउंट लॉगिन करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर तो आप ये आप ही हैं तो ये येस कर दें या इसको नो कर दें। तो अगर आप उसको येस कर देंगे तो सिंपली आप जो है वो आप लॉगिन हो जाएंगे। तो व्यूवर्स, इसको लाजमी एक्टिवेट रखिए, इसको लाजमी ऑन रखिए TwoStepVerification को।
व्यूअर्स, आज के लिए इतना ही। तो जाने से पहले बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको इन टाइम मिल सके। Thank you.